इस लेक्चर में तार बॉल्स के रिगार्डिंग डिस्कस करेंगे। ये आप देख सकते हो इमेज में, ये हैं तार बॉल्स, मतलब छोटी छोटी बॉल्स ही होती हैं जिनमें ये डार्क डार्क सा लिक्विड होता है, ये क्रूड ऑयल जैसा होता है और ये हार्मफुल होता है लेकिन एनवायरनमेंट के लिए। क्या क्या इनके नुकसान है और क्या है ये डिस्कस करते हैं। रिसेंटली अभी न्यूज में इसलिए है। देखो मुंबई बीच है जो हमारा जो हिंदुस्तान है, ये मुंबई है, यहाँ पे मुंबई बीच यानी कि तट है जो यहाँ पे मुंबई बीच समुद्र के किनारे, वहाँ पे देखने को मिली हैं। तो इनके बारे में पढ़ते हैं। डार्क कलर की होती हैं ये, थोड़ा गहरा रंग काला कलर होता है इनका, और ऑयल से बनी होती हैं ये। ये ऑयल क्या है, ओशन पे तैरता रहता है, फ्लोट करता रहता है ओशन पे। और ये किसके कारण होता है, मैरीन एनवायरनमेंट में क्या है, क्रूड ऑयल वगैरह का वेदरिंग होने की वजह से। जो क्रूड ऑयल होता है, पेट्रोलियम वगैरह कच्चा तेल, उसकी वेदरिंग हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, यानी कि डिग्रेडेशन, उसकी वजह से ये बॉल बनती हैं। ये देखो बास्केट बॉल की तरह बड़ी भी हो सकती हैं, जैसे फुटबॉल होती है बड़ी, और जो पानी की एक बूंद होती है उसकी तरह छोटी भी हो सकती हैं। ये इनका साइज छोटा बड़ा कैसा भी हो सकता है। ये ओपन सी में जब तैरती रहती हैं तो करंट, जो ओशियन करंट होती है, समुद्री धाराएं, सी करंट वगैरह या वेव्स लहरें आती हैं, उन लहरों के साथ साथ ये और शोर तक आ जाती हैं, समुद्र तट तक आ जाती हैं, यानी कि जो मेन लैंड है उस तक आ जाती हैं ये। मोस्ट ऑफ द टाइम ये देखा गया है कि जैसे ये इंडिकेट करती हैं कोई ऑयल स्पिल हुआ है, जैसे तेल बिखर जाता है ना किसी कंटेनर से, जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट लेके आ रही हैं शिप में, पानी के जहाज में, वो तेल बिखर गया, वो ये ऑयल स्पिल। तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये इंडिकेट करती हैं कि ऑयल स्पिल हुआ है यहाँ पे। और इनकी एनुअल अकरेंस होती है कब, देखो जब मानसून आती है ना जून से सितंबर में, साउथ वेस्ट मानसून जो अब चल रही है हमारे इंडिया में आती है, साउथ वेस्ट मानसून आती है यहाँ पे, उसके टाइम पे ये बारिश होती है साउथ वेस्ट मानसून से हमारे इंडिया में, उसी के टाइम पे ये देखने को मिलती है लगभग। ये वेस्ट कोस्ट में जो हमारा ये पश्चिम तट है, ये वाला, इस तट पे देखने को मिलती है ये तार बॉल्स। तो ये एक्सपर्ट और जो बायोलॉजिस्ट हैं ये कंसर्न जता रहे हैं, इन्होंने डिमांड की है कि इनके बारे में इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि ये इस टाइम पे क्यों ज़्यादा देखने को मिलती हैं। ये जो ऑयल वेल ब्लो आउट होता है, जैसे मान लो किसी शिप है, पानी का जहाज से ऑयल हो गया, या रिवर रन ऑफ, रिवर में जो कचरा कूड़ा वगैरह बह के आया समुद्र में, या म्यूनसिपल सीवेज है, घरों से निकल के कोई कचरा आया, या इंडस्ट्रीज है कोई केमिकल वगैरह निकल के आया, वो आके ये तार बॉल बना लेते हैं, सारा कूड़ा करकट ये इकट्ठा हो जाता है, ये तार बॉल बना लेते हैं। जब भी ये देखो तार बॉल बन जाती है बीच पे, कोई मान लो सफाई कर्मचारी है उनको हैंड से उठा भी सकता है, उसके हाथ में आ सकती हैं, बीमारी फैल सकती हैं, या फिर मशीन वगैरह से क्लीन की जा रही है उसमें भी आ सकते हैं। कंसर्न क्या क्या है, प्रॉब्लम क्या क्या है इनकी वजह से, देखो ये थाउजेंड मतलब थाउजेंड माइल्स तक यानी कि किलोमीटर तक ये समुद्र में तैरती हुई जा सकती हैं, यानी कि बहुत सारे ओशन में ये बहुत सारे रीजन को ये पॉल्यूट कर सकती हैं। और ये क्या है, फिशिंग नेट, जो जैसे मान लो यहाँ पे फिशिंग नेट होते हैं, जो जाल होते हैं फिश मछली पकड़ने के, उनमें भी देखो तारबोल अटक सकती हैं और फिशरमैन के लिए डिफिकल्ट हो सकता है इनको क्लीन करना, क्योंकि ये अफेक्ट कर सकती हैं। तार जो होता है आपका नेट वगैरह फिशिंग का, उसको ये प्रभावित मतलब एक तरह से गंदा कर देंगी। नेक्स्ट क्या इनसे कंसर्न है, जो मैरीन लाइफ है उनको भी अफेक्ट करती हैं, यानी कि जैसे छोटी छोटी मछलियाँ वगैरह पाई जाती हैं, क्लैम्प ऑयस्टर पाई जाते हैं यहाँ पे जीव, इनको नुकसान पहुँचा सकती हैं। और ये हंड्रेड माइल्स तक देखो ये इन्हें ब्रेक डाउन करना डिफिकल्ट है और ये इस तरह से समुद्र के पानी पर तैरती रहती हैं, यानी कि मैरीन जो इकोसिस्टम है, सारे मैरीन इकोसिस्टम को, जो समुद्र में इकोसिस्टम है उसको नुकसान पहुंचा सकती हैं। और ये फूड में भी आ सकती हैं। कैसे? देखो मछली वगैरह अगर मान लो इनको खा जाएं और मछलियों को खाता है इंसान, तो फूड चेन में भी आ सकती हैं, यानी कि कंटेमिनेटेड हो सकता है हमारा फूड भी। तो इतने नुकसान है इनसे।